बुद्वार को अश्टमी थी है, रादाश्टमी भी है बुद्वार को, तुरवाश्टमी भी है बुद्वार को, और गवरी अश्टमी भी है बुद्वार को, और शिव महापुरान की कथा करती है, गणेश्ट पुरान के तरती अध्याय में बढ़नन किया, बुद्वार के दिल अगर अश्टमी पड़ जाए तो ऐसी कोई बिमारी नहीं जिसका इलाज ना हो पा कुछ ना कर हरा मुंग के कटोरी भर लो मुंग जानते हरे मुंग मुंग की दालोती न जो हरा मुंग आखा मुंग हरा कि कटोरी भरो उस पर गुड़ की एक खोड़ी गुड़ की बटी गुड़ की बाटी उस पर रखो पांच बेल पत्र रख लो और जिस ब्यक्ती को बहुत भारी बिमारी है कैंसर जैसा रोग भी है किड़नी लीवर जो भी उसके खराब हो रहे है कोई दुर्वाश्टमी जिस दिन भगवान ने गनेश जी ने एक राच्छस का संगार करा तो कश्य प्रिशीनम को दुर्वा दी थी वो अश्टमी पहली बार दुर्वा चड़ी ती गनेशी को उसका व्याख्या ना आएगा कथा मूं कटोरी में भरकर गुड़की खोड़ी र चरीर पर से उतार कर महराजा सीधे हाथ में रखकर नाम गोत्रक खुद का बोलकर और भगवान से गनेशी से बिंती करकर अश्टमी थी के दिन बुद्भार के दिन जो भी आ रही है बहुत समय के बाद पढ़ रही है उस दिन उसकर कटोरी नहीं लेना पुरानी कटोरी नह में नहीं हो नहीं कटोरी और उसको गनेशी के मंदिर में पहुचा दीजी गनेशी के मंदिर में पहुचाएं गनेशी के मंदिर में पंडी जी भी बेठे रहे हाथ में मत देना उस कटोरी को भले दरवाजे पर चोखट पर गनेशी के राइट हैंड की और आपका उल्टा ह पर रखना भूमी पर महाराजी कैसी भी बिमारी होगी अगर चलने में भी तकलीफ हो रही होगी तो अश्टमी को करकर देखना ग्यारस या फारस तक आपको अंतर मालूम पड़ जाएगा यह अश्टमी कुछ साधरण नहीं आ रही हुद्वार मालूम एक्कीस एक्कीस दुर क्स्क Medien उसकी माला बनाओ और देवी के मंदिर में माता जगदंबा के मंदिर में अर्थात चहां संकर पार्वती पून पून परिवार विराजमान हो ऐसे देवी के मंदिर में गणेजी के गले में वो माला अरपन करिया है अपना नाम बोलकर और जिस एक्जाम में बेट रहा है उसका भाववर्णन करकर मारा और वहीं से एक पुष्प लेकर अपने कमरे में जहां पढ़ते हो कांच की फिलेक मे उस फूल को रख दीजिए और दूसरे दिने एक्जाम के लिए चले जाएए आपको उसका फल अवश्य में लेगा अवश्य में आप उसमें उत्रिन होंगे फल प्राप्त होगा दुरुबा सुक्र का अनुभव करा रहे है शिव महा पुरान बहुत सुंदर व्याठ्यान क एक निवेदा ने आपको फिर कहोंगा वुद्वार के दिन अश्टमी थी पढ़ रहे दुर्वास्तमी राधा श्तमी कवरी अश्तमी वुद्वार के दिन पढ़ रहे हैं जिसके घर में शांती ही ना रेती हो सुक यहीं नहीं है लेस्ट छौविस गंडे बना हुआ है घर लाल वस्त्र में लाल फूल रखकर उसमें थोड़ा धना धना जानते हूं खड़ा धना आता है धना पाउडर नहीं धना और पांच गोल सुपाड़ी जो गोल सुपाड़ी होती पूजन वाली सुपाड़ी पांच पूजन वाली सुपाड़ी पांच बेल पत्र इस लाल वस् मद्धिस तर मिलातर वहां पटे पर रख कर उकुचावल से पूजन करकर उस पर तीन बार पानी को फेर कर भगवान श्री गणेजी महाराज के मंदिर में बिना बोले जो रख कर आजाता है उसके घर में कभी क्लेश नहीं होता सुख और शान्ती ये दोनों प्रविश कर पांच दुर्वा सफेदे अंध्य सभेवाज पानी का जो जला शे होता है भावड़ी होथी तलाब होता है नदी होथी वहां लगती है सफेदौज सफेद दुर्बा लगते हूए नात की में तुटे हुए की अर्श पित कर दें बुद्वार के दिन अश्टिमीती थी दो पहर में ठीद 12 वाइद वही दुरवा पांच मिनित बाद उठा लें और उस दुरवा को एक एक दिन में सुभा खाली पे एक एक दुरवा को खाला माराथ आपका शुगर और बीपी लेवल में मिलेगा आपके पास में जाज की मसीनों कवश करिए पती और पतनी में दरार पड़ गई हो जिस पती पतनी की बात समाप तो होकर अदालत में केस पहुत चुका हो तलाप की बात आगई हो और दोनों को दिल से अगर जुड़ना है कि मुझे इनकी साथ रहना है या उसको इसके साथ रहना है और अदाल्ठ तक बात पहुच गई है वो अदालट को विजाने दो केवल आप बुद्भार की अश्टमी के दिन जो आने वली है बुद्भार की बुद्वार की अश्ठमी के दिन महाराज भगवान शंकर का शिवलिंग बेलपत्री के पेड़के नीचे बनाना साथ में गोवर के विनायक बनाना गोवर का गणेश और गोवर का गणेश बना कर एक छोटी सी पिंडी जैसी माता जगदंबा के लिए एक धेली रग देना ग करना बड़े प्रेम से चंदन चंदन आधिक अच्छत पुष्प समर्पित कच्छा दूर तीनों पर चड़ाना तही तीनों पर चड़ाना शेह तीनों पर चड़ाना घी तीनों पर चड़ाना शकर तीनों पर चड़ाना पूजन करकर एक इतना बड़ा लाल वस्त्र लाल उस लाल वस्त्र पर अपने हाथ के चापे बनाकर काम ना करकर कि हम पती पत्नी में कभी जगणा ना हो प्रेम बड़े क्लेश ना हो आनंद बड़े चापे लगाकर उस वस्त्र से उन मूर्तियों को ढाग देना पूजन करकर भीका दिया लगाकर ढाग दीजिए एक सुआट चावल के दाने लेकर एक चावल का दाना पने कामना करकर उस वस्तर पर डाल दीजिए वस्तर का चावल अपने उपर बाद में छुड़क लीजिए मूर्तियों का पूजन कर फिर आपिस पूजन करकर भी सर्जन कर दीजिए अगर अदालत में केस भी चल रहा का तलाक का तो भी प्रेम बढ़ सकता है और आपका जीवन सुक्माई हो सकता है